हम नहीं जानते थे, आप इतने निर्दई आप ऐसे चुपताइकर क्या थापित करना चाहते हैं कि आपको किसी की परवान नहीं सिर्फ आपका पान संपान आपको प्यारा है अगर ये घर छोड़कर चली गई ना तो कहा जाएगा आपका मान संपान, कहा जाएगी आपकी इजट, क्या कहेंगे शहर के लोग? लोगों की छोड़िये लेकिन आप अपनी नजर में खिर जाएगे अपने आपसे आखे ने मिला सकेंगे आपर करो चुप रहें अपने आपसे आपसे उचित प्रूच को रहें प्रूच को बुझत रोच्च! रोच्च! यहापने क्या क्या पगवान? ऐसा कौन सा पाप किया था हमने? क्या कमी रहे केती हमारी भग्ती में? रोब लिजे हमारी सचनी को रोब लिजे उस पूल जैसी देविका को उसके प्राप यहाँ किसी कभी मल नगेगा आपका भी नहीं ढ खने से नहीं उसके जोईव दिए झाल भी जय सो कहतнее ठाब्स भी भी प्लाव आपूरा बनार शेह जानता है, कि राधा आप सिर्फ हमारा ली में पुरे घर के लिए मर्चुक चारेगा सौका देवी का मिष्ञ आत्म चारेगा सौर्फिया राध्य। शाक्तम मिष्ञ सब लोग मिलकर इश्वर की राधन अचारेगा कि वो राधो की आत्मा को हमेशा हमेशा के देश्चान की प्रदान आखे हुआ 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 है हुआ हुआ है नहीं, बेटा यह तुम सही नहीं कर रहे हैं ये तुम्हारी धारणा गलत है कि राग होके इस घर में ना रहने से इस घर में तुम्हें रहने का कोई अधिकार नहीं बिल्कुल गलत है अगर तुम्हें आज ऐसा लगता भी है तो पहले हमारे स्वाल का चबाब दो पिछले बाइस सालों में जागहों ने अपनी निजी जिन्दगे में जो कुछ भी किया है उसके लिए हमने कहीं तुम्हें सिब्यदार ठहराया उसके जाने के बाद उसे लेकर हमने कभी कोई ऐसी बात तुमसे कही जो हमने नहीं कहने चाहिए जाने के बाद तुम्हारे प्रती और देवीकर के प्रती हमारी जितनी भी जिम्मेदारिया थी हमने निभाने में हमसे कोई गलती हुई है हमने कहीं कसर चोड़ी है हमारे यार में हमारी लगन में रिष्टे में इसने हमें कहीं कोई खामिया नजर आई तुम्हें हमने ऐसा कभी नहीं कहा हमें आपने वो सब कुछ दिया है जो एक बहु को मिलना चाहिए मान सब मान प्यार सब को प्यार लेकिन बाब जी लेकिन लेकिन वैसे तुमने ठीक ही कहा है कि रागव के श्राद के बाद इस घर में रहने का तुमें कोई अधिकार नहीं रह जांदर या कह रहे हूं ऐसा कसर कह सकता है उन्हें रोकने की बजाए उन्हें जाने के लिए अधिक कह रहे हैं दुनिया के नजरों में अब तुमें इस घर में रहने का कोई अधिकार नहीं क्योंकि जब बेटा ही नहीं रहा तो बहु से इस घर का क्या रिष्टा लेकिन हम कहते हैं कि एक बहु के नाते नहीं एक बेटी के नाते तुमी जह में रह सकती है भूल जाओ के तुम इस घर की बहु हो लेकिन एक बेटी बनके तो यहां रह सकती है जाओ के पिटा के बता है जैसे बुड़े वापको अच्छा नहीं लगेंगा और देविका, यह तो हमारा गुरूर है, हमारे गुरूर को तुम, तुम से छेन कर ले जा रही है देखो बेटा, आज के बाद, तुम्हें हमसे जितनी भी शिकायते हैं, कह दो लेकिन इस घर से बाहर जाने के बात नहीं, कभी मत कर, बहुत दुखो कर और गर किसी को इस घर से बाहर जाना ही पड़ा ख़दे हैं, पहले तो हम जाएंगे नहीं भी, यह तू उपर एक बात याद में, आज से यह हवेल, कि तुम्हारा ससुरान नहीं, तुम्हारा अमायका है और दुनिया की कोई भी ताकत, एक बेटी को अपने घर से, मायके से निकालने का अभिकार नहीं रखनी मच जाओ बेटे, मच जाओ इस घर आंगन को तुम्हारी आदत हो चुकी है मच जाओ पर तुम्हारी गई तो इस हवेली की आत्मा ही निकल जाएगी अपने अम्मा को बच जाने तो, रोको उसे तुम्हारी डुर्च जाओ हम तेरा अहसान माने, मेरे आमेशा के लिए बापसे पूलोगे बापुची. आपसे बहुत बड़ी भूलोगे होगे किश्वा करतीजी. कैसी ख्षमा? कैसी मफिल? जब तुमने कोई भूल की ही नहीं, तो किसलिए ख्षमा बात रही है? रंडी, सवाल अपनी बेटे को. उसे सब्याओ. उसे इस तरह रोता हुआ, नहीं देख सकते हैं. इसके आखों में यह आसो नहीं देख सकते हैं. समालो, अपनी बेटी को और सम्या हाओ. अरे, तुम्हें खड़े-खड़े मूख्या देख रहे हो. जो भविगा समनने रिको. जी, भवजी. हाँ तुम्हें कभी नहीं वाफ करेंगे. फिर कभी खर छोडने की बात कि भी गएती हैं. जिनना, वो कपी नहीं पूफ़ाइए, तुमेरे. अबब, आपको छोड़कर कपी नहीं जाएंगे. मा, सब्सी. देविका कहा है? कहां रहे हैंसा तु? लाट साहब अपने दोस्तों के साथ पडरगस्ती कर रहे थे. और ऐसे ही चलता है रहा ना, इस साल परीष्टा में जरूर फेल होंगी. अरे, मुन्ना भाईया का पढ़ाय में दिमाग इतना तेज है, तुने ज्यादा पढ़ने की जरूरती नहीं. कम में बहुत ज्यादा समझ लेते हैं. क्यों मुन्ना भाईया, तही बोला ना मैंने. पापची कहा रहे गए? क्यों में आपची का पढ़ाया है. क्यों में, खाना लगातू. चौनो बेटों सब्सक्राइए. देवीका, नहीं आए? आरा, इगे. उसकी तब्यत खराब है. कल तक ठीक हो जाएगी. एक दिन खाना नहीं खाएगी, तो... लेकि नाश्तिक हमने बगार देवीका के खाना नहीं खाया. क्या हुआ है उसे? हम देखते हैं. आप आराम से खाएए ना. वो ठीक हो जाएगी. एक दिन खर नहीं खाया गित्तों. आप क्या होगा, आम्मा? आप कुछ गीजिए नहीं? आप कुछ देखे, आप अपने नियादी को. आप कुछ भात पर नहीं मतुछ. आप भी स्विकार कर लीजे, आप. स्विकार कर लीजे, कि आप अपने मां का संदुर को चुकी है. अपाने पापा को खोचड़ के, खोचड़ के हम दोनों, को आपको अपशा के लिए गगे, वह कभी मापस ने आएंगे, अबा, अबाँ कर देजी, हम अपने बताजी को नुड़ने में असा बन रहें, बेटी देवेगा? बेटी देवी का हम सब कुछ समझते हैं, इस वक्तुम हमारे बारे में क्या सोच रही हो, जाते हैं, कि हमारे ये दादेजी कितने कठोर हैं, मिष्टर है, निर्दई है, दिल नाम की कोई चीज इनके सेने में है या नहीं है, कि हमारे पिदा के बारे में, ये ऐसी बातें कैसे कर सकते हैं, जे सारे कीज़ें कैसे कर सकते हैं, सब समझते हैं, लेकिन बेटा, हम पर भरस्ता करो है हम शायद हमारे बेटे इदाघव को उसने हमारे साथ जो कुछ भी किया है सहरी चीजों को भुला कर हम उसे मुफ कर भी देंगे भूल जाएंगे सब कुछ उसने जो कुछ भी किया है हमारे साथ सब कुछ भूल जाएंगे लेकि हम तुमारे बाप को कभी मौफी नहीं करेंगे जिसने तुमारी और तुमारी मारी आग्पों में जिस तरह के असु दिये है उसके लिए हम इनागा को तुमारे पिता को हम कभी मौफ नहीं कर बाएंगे कभी नहीं कर बाएंगे अगर तुम्हें कहीं ऐसा नहीं है कि हमने जो कुछ भी किया है वो गलत है बिल्कुल गलत है तो फिर मत भादाओंगे और उसके लिए हम तुम्हें कभी दोशी नहीं ठेहना हैंगे सुच कर दोशी कर दोशी कर दोशी नहीं कर दोशी कर दोशी नहीं